आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंस्पायरिंग फिगर की बात करेंगे, आप मोटिवेट होंगे, जिनका नाम है manasi joshi। लाइफ में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन बहुत कम उन प्रॉब्लम्स को अपनी ताकत बनाते हैं। ऐसा अगर किसी के साथ हो जाए तो उसको लगेगा उसकी ज़िंदगी ख़त्म, लेकिन कभी भी ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती। हमेशा आप देखिए कि अपनी प्रॉब्लम से हमेशा सोल्यूशन होता है, तो प्रॉब्लम से आप बेस्ट कैसे निकाल सकते हैं, यह साबित करके दिखाया manasi joshi ने। ये एक पैरा शटलर है जिनके नाम पे बार्बी डॉल आ गई है। टाइम मैगजीन में इनकी फोटो आई है कवर पे। तो हम इनकी बात करेंगे और इनकी कहानी देखेंगे। कमाल की स्टोरी है दोस्तों, कमाल की स्टोरी। चलिए आगे बढ़ते हैं। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इनको अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, आप मुझसे यहाँ पे सवाल पूछिए। ये आप देख सकते हैं, ये जो इनका पैर है, इनका पैर, इनके पैर को काटना पड़ा था। एक ऐसा एक्सीडेंट हुआ था जिसने इनकी लाइफ को पूरी तरीके से बदल दिया। अब इसके बावजूद she is a world champion. Para badminton ने में इन्होंने कमाल का परफॉर्मेंस दिया और एक सेलिब्रिटी है। सेलिब्रिटी कैसे है ये देखिए, ये टाइम मैगजीन में इनकी कवर फोटो है। नेक्स्ट जनरेशन लीडर्स, पूरी दुनिया ने इनको एक्नॉलेज किया है। और अब अमेरिका की डॉल मैन्युफैक्चरर बार्बी, बार्बी की डॉल्स दुनिया की सबसे बेहतरीन डॉल्स और सबसे महंगी डॉल्स हैं। तो para badminton champion Manasi Joshi के नाम से one of a kind Barbie doll बनेगी। 11 अक्टूबर को international day of girl child होता है, लॉन्च किया, ये बताया अमेरिकन डॉल मैन्युफैक्चरर ने। अब जैसा कि मैंने बताया कि ये इंस्पिरेशन है, फिलहाल आप ये देख लीजिए कि जो बार्बी डॉल्स हैं, बहुत सारे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वुमेन्स जिन्होंने, जिन औरतों ने कमाल का काम किया है, फ्रीडा कैलो हो गई, नाओमी ओसाका हो गई, निकोला एडम्स हो गई, इब्तिहाज मोहम्मद हो गई, मेडिसन डी रोजारियो हो गई, ये सब, इन सब पे हम देखते हैं बार्बी डॉल्स जो है one of a kind Barbie dolls manufacture हुई है, बनाई गई है। तो ये हमारे लिए बहुत प्राउड का मोमेंट है। लेकिन दोस्तों, इनकी जो कहानी है वो बहुत इंस्पायरिंग है। हुआ क्या था इनके साथ? manasi joshi की बात करें तो इनके पिताजी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में साइंटिस्ट हैं।
घर पे हमेशा से पढ़ाई का माहौल रहा। manasi joshi वैसे तो खेल कूद में बहुत आगे थी, बैडमिंटन, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल ये सब खेलती थी, लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि इनकी जिंदगी बदल गई। हमारे एक्सीडेंट होते रहते हैं भारत में, बहुत रोड एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं। कई बार रैश ड्राइविंग होती है, कई बार हमको जल्दी पता नहीं किस चीज़ की हमको जल्दी रहती है, हम वेट नहीं कर सकते, लेकिन जल्दी जाना है, और इसी जल्दबाजी में manasi joshi का एक्सीडेंट हो गया। manasi joshi जल्दबाज नहीं थी, जिन्होंने इनका एक्सीडेंट किया वो जल्दबाज था। क्या हुआ, दिसंबर 2011 की सुबह ये ऑफिस के लिए निकल रही थी। इन्होंने अपने कॉलेज से ग्रेजुएशन पूरा किया था, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग इन्होंने पढ़ी थी। 22 साल की मानसी फ्राइडे को दिसंबर में निकली ऑफिस के लिए। ऑफिस जो था 7 किलोमीटर दूर था इनके घर से। बहुत खुश थी, अच्छा लग रहा था, दिसंबर का मौसम भी बहुत अच्छा होता है। और उसके बाद जैसे ही ये थोड़ा सा आगे बढ़ी, 10 मिनट बाद क्या होता है, एक डिजास्टर हो जाता है, इनका एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट कैसे हुआ? फ्लाईओवर आता है, फ्लाईओवर से इनको यू टर्न लेना था। अब रॉन्ग साइड से, रॉन्ग साइड से ध्यान दीजिएगा, रॉन्ग साइड से लॉरी आ रही थी, ट्रक आ रही थी। अब आप खुद सोचिए, यू टर्न, यू टर्न पे तो वैसे भी थोड़ा सा दिक्कत होती है देखने में, वो भी फ्लाईओवर का यू टर्न। यू टर्न जब लेना था, रॉन्ग साइड से एक ट्रॉली आ रही थी और इस ट्रॉली ने इनकी गाड़ी को टक्कर मार दी। ये बाइक पे थी, मोटर बाइक पे थी, इनको टक्कर मार दी और इनके पैर पे चढ़ गई वो लॉरी जो है। अब जैसे ही इनके पैर पे चढ़ी, इनकी हालत खराब, भयानक एक्सीडेंट, भयानक एक्सीडेंट हो गया। बेहोश नहीं हुई थी, ये कॉन्शियस थी। आपको अरुणिमा सिन्हा की कहानी याद आ रही होगी, उनकी भी कहानी बहुत जबरदस्त है, लेक्चर मैंने उन पे किया है, आप देखिएगा। वो बेहोश हो गई थी, लेकिन ये जो थी वो कॉन्शियस थी, होश में थी, लेकिन खून बहता जा रहा था। तुरंत इन्होंने हेलमेट अपना हटाया और किसी तरीके से ये बैठी, आसपास के सारे लोग आ गए। ये बताती हैं, बीबीसी को इन्होंने एक इंटरव्यू दिया था और ये बताती है कि जो भारतीय हैं, इंडियंस हैं, बहुत हेल्पफुल होते हैं, लेकिन इंडियंस को ये नहीं पता कि इमरजेंसी सिचुएशन में क्या करना है। फिर हमारा हेल्थ सिस्टम आपको पता ही है कैसा है। तो एम्बुलेंस को कॉल किया गया, एम्बुलेंस आई, पुलिस भी आ गई। पुलिस ने तुरंत इनको एम्बुलेंस पे स्ट्रेचर पे बैठाया और जो सबसे पास हॉस्पिटल था वहां ले गए। अब प्रॉब्लम ये थी कि उस हॉस्पिटल में it was not well it was not well equipped, it was ill equipped. उस हॉस्पिटल में ऐसे सामान थे ही नहीं या ऐसे डॉक्टर्स थे ही नहीं जो सर्जरी कर सके, जो इस सिचुएशन से डील कर सके।
इनका लेग जो था, लेफ्ट लेग की बात है ये, पूरी तरीके से क्रश हो चुका था, पूरी तरीके से जो इनका लेफ्ट हड्डियां जो थी ना वो चकनाचूर हो चुकी थी। हॉस्पिटल में कोई था ही नहीं, था इन द सेंस, बट इनको वो स्पेशलिटी, स्पेशलाइजेशन नहीं थी इस चीज में डॉक्टर्स की, तो इनको बड़े हॉस्पिटल ले जाना था, कोई सर्जन वहां पे नहीं था। अभी सुबह दस घ-, दस बजे की घटना, काफी ज्यादा टाइम वेस्ट हो रहा था, खून बहता जा रहा था, ये फ्रस्ट्रेट हो गई थी कि अब होगा क्या। टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट। इस इन अगर एक्सीडेंट होता है तो किसी तरीके से पहली बात तो हमको ब्लड को रोकना होता है, खून को रोकना होता है, इंटरनल इंजरी में और एक्सटर्नल इंजरी दोनों में। वक्त पे अगर हम ट्रीटमेंट कर दें तो सब कुछ बचाया जा सकता है, लेकिन इतना टाइम चला जाता है कि ये हो नहीं पाता। और manasi joshi के साथ एग्जैक्टली ये हुआ, इतना ज्यादा टाइम चला गया, सुबह से लेकर शाम हो गई, एंबुलेंस आई, इनको बड़े हॉस्पिटल ले गई, 10 से 12 किलोमीटर की जर्नी थी, 2-3 घंटे बाद एंबुलेंस आई जो बड़े हॉस्पिटल की थी, और 10 से 12 किलोमीटर की जर्नी बताते इट वाज हेल। जैसे ही कोई रोड में गड्ढा आ रहा था या बम्प आ रहा था, बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था इनको। साढ़े पांच बजे शाम को, साढ़े पांच बजे manasi joshi को प्रॉपर मेडिकल केयर दिया गया, 9 घंटे बाद, एक्सीडेंट के 9 घंटे बाद। डॉक्टर्स ने सबसे पहले यही बताया, आपके पैर को हमको बचाना है। हर 5 से 10 दिन में सर्जरी होती थी, क्योंकि मैंने बताया ना हड्डी चकनाचूर हो चुकी थी, लेकिन घाव इतना ज्यादा हो गया था कि वो गैंग्रीन में बदल गया। अब अगर गैंग्रीन हो गया तो वो पार्ट आपको हटाना पड़ेगा, वरना वो पॉइजन पूरी बॉडी में फैल जाएगा। तो फिर ना चाहते हुए भी 45 दिनों के बाद इनके पैर को काटना पड़ा। अब ये पूरी तरीके से परेशान हो गई, यार ये तो कोई नहीं, किसी के साथ भी ये हो जाए दिक्कत तो होती ही है। पिताजी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में साइंटिस्ट, और ये चाहते थे कि बच्चे खूब पढ़े, और ये पढ़ी भी। स्पोर्ट्स में बहुत ज्यादा एक्टिव थे, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, लेकिन कभी ये नहीं सोचा था कि एक्सीडेंट इनको इतना बड़ा स्पोर्ट्स प्लेयर बना देंगे। बैडमिंटन इनका सबसे फेवरेट प्लेयर था, और इनके पिताजी जब ये 6 साल की थी, छोटे से ही इनके पिताजी इनको बैडमिंटन सिखाने ले जाया करते थे। अब दोस्तों हुआ क्या कि जब ये सब कुछ हुआ, अक्सर लोग बहुत परेशान हो जाते हैं, लेकिन यहां पे ये परेशान नहीं हुई। पता है क्यों? क्योंकि जैसे ही इनका एक्सीडेंट हुआ और इनके पैर को काटा गया, तो जो सपोर्ट सिस्टम था वो इतना बढ़िया था, इनके कॉलेज फ्रेंड्स, इनके कोलीग्स, वो हमेशा इनके साथ रहते थे। और ये बहुत बड़ी बात होती है जब इस तरीके की कोई घटना होती है, अगर आपका सपोर्ट सिस्टम बढ़िया है ना, यकीन मानिए बहुत जल्द आप उभर जाएंगे। बात एक्सीडेंट की नहीं है, बात है मेंटल पेन की। कोई घटना के बाद जो मेंटल पेन होता है ना, आप उस मेंटल पेन को अगर हटा दिया आपने, और ये हटता कैसे है? सपोर्ट सिस्टम से। और अगर सपोर्ट सिस्टम अच्छा नहीं हुआ तो अनफॉर्चुनेटली लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं कि मेरी जिंदगी ही खत्म। इनके साथ लकीली ऐसा नहीं हुआ। और खुद भी ये फाइटर रही हैं, वॉरियर रही हैं, ये खुद भी इनका मेंटल इतना कि चलो हो गया तो हो गया, अब आगे मैं क्या कर सकती हूं। तो इनके फ्रेंड्स, कोलीग्स, इनके फैमिली, हर कोई इनके पास था। हॉस्पिटल में इनफैक्ट इनफैक्ट इनका नेचर ऐसा है कि हॉस्पिटल में भी जो डॉक्टर्स, जो नर्सेस थी, वो इनकी बेस्ट फ्रेंड्स हो गई। ये इधर उधर रूम में घूमती रहती थी। कहते हैं ना कि हर नेगेटिव चीज में भी आपको अच्छाई देखने को मिल रही, खुशी ढूंढ ली, छोटी छोटी चीजों में खुशी ढूंढ ली, इतना कुछ होने के बावजूद। तो ऐसा ये बताते हैं खुद कि ऐसा कोई भी एक पॉइंट नहीं आया जब मुझे बहुत ज्यादा खराब लगा हो। मैंने हमेशा अपने आप को बहुत अच्छे ही देखा, और हमेशा जब मैं शीशे के सामने खड़ी होती थी, अपने पैर को देखती थी, तो ये बोलती थी इतना भी बुरा नहीं है यार, सब ठीक हो जाएगा। और उसके बाद इन्होंने बैडमिंटन खेलना शुरू किया। बैडमिंटन बहुत बढ़िया खेलती थी। अब जब ये बैडमिंटन इन्हों खे, इन्होंने खेलना शुरू किया तो there was no looking back. Badminton एक एस्केपिज्म भी था। देखिए ये भी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि जब भी आप परेशान हो, जो जो चीज आपको सबसे ज्यादा पसंद है आप वो करिए। अगर आप परेशान हो, पेंटिंग, पेंटर अच्छे पेंटिंग बनाइए, खाना अच्छा बनाते खाना बनाइए, आप देखिए दो मिनट के अंदर अंदर आपकी परेशानी चली जाएगी। तो बैडमिंटन इनको बचपन से ही बहुत अच्छा लगता था और इन्होंने बैडमिंटन खेलना शुरू किया और सबने इंकरेज भी किया कि बेटा खेलो। फिर कुछ टाइम तक ये बैंक में जॉब करने लगी। अब जब ये बैंक में जॉब करने लगी तो वहां पे बैडमिंटन के अभी तक के one of the greatest player Bharat ने जो प्रोड्यूस किया है, पुलेला गोपीचंद से मिली, सबसे बड़े बैडमिंटन के प्लेयर पुलेला गोपीचंद। आपको पता है गजब के कोच है जिनके ऊपर हाथ रख देते हैं। साइना नेहवाल, पीवी सिंधु को उन्होंने वर्ल्ड चैंपियन बनाया, तो जिसके ऊपर हाथ रख दिया वो समझ लीजिए वर्ल्ड चैंपियन बन गया। तो पीवी सिंधु, साइना नेहवाल दोनों की बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है। पुलेला गोपीचंद आए, पुलेला गोपीचंद बैंक में आए, बैंक में काम कर रही थी अहमदाबाद में। तो इन्होंने गोपीचंद से ये बोला कि आप मुझे ट्रेन करेंगे, बैडमिंटन तो खेलती ही थी, तो आप मुझे ट्रेन करेंगे, ट्रेनिंग देंगे। पुलेला गोपीचंद ने इनको देखा और ऐसे स्माइल कर दिया। अच्छा भी लगा। अच्छा इसलिए लगा क्योंकि पुलेला गोपीचंद के लिए ये एक बहुत बड़ा टास्क था। मैंने बताया ना, कि इनका एक पैर तो था नहीं और बैडमिंटन, टेनिस, ये सब टूर्नामेंट आपको फुर्ती की जरूरत होती है, तो कैसे होगा। लेकिन दोस्तों एक और कैटेगरी होती है para badminton. Para badminton भी होती है। अगर आपका पैर या हाथ जो है वो दिक्कत में है या नहीं है या कोई भी तरीके की डिसेबिलिटी है तो आप इसमें जा सकते हैं। बाकायदा पैरा ओलंपिक्स होते हैं, डिसेबल्ड के लिए पैरा ओलंपिक्स होते हैं और उसमें आप कमाल का परफॉर्मेंस दीजिए। तो गोपीचंद ने इनको देखा और थोड़ा सा हंस दिए, लेकिन इनको यह एहसास हो गया कि बहुत ब्रेव गर्ल है, बहुत ही करेजियस है, स्टोरी इतनी इंस्पायरिंग है। और उन्होंने बोला ठीक है, हम देखते हैं क्या कर सकते हैं। और उसके बाद इन्होंने ट्रेन करना शुरू किया। पैरा एथलीट को ट्रेन करना एक नया चैलेंज था, लेकिन ये बताते हैं she was extremely focused. इतना ज्यादा फोकस्ड थी ये, इतना ज्यादा फोकस्ड थी कि कभी-कभी तो इनको लगता ही नहीं था कि इनका पैर नहीं है। और जिसके पास फोकस होता है वो तो कमाल कर ही देगा। तो इन्होंने कोचिंग देनी शुरू की पुलेला गोपीचंद बैडमिंटन एकेडमी जो कि हैदराबाद में है, वहां पे इनको कोच करना शुरू किया। और जब इनको बैडमिंटन खेलते हुए देखा, गोपीचंद ये समझ गए शी इज एक्स्ट्राऑर्डिनरी, ये कोई आम नहीं है, ये बहुत आगे तक जाएगी। और उसके बाद फिर इन्होंने चैंपियनशिप में पार्ट लेना शुरू किया। स्पेन में गई है, स्पेन में चैंपियनशिप इन्होंने की। एशियन गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल, ये बताती हैं कि मेरा सबसे मेमोरेबल मोमेंट ये है कि मैं जब एशियन गेम्स में ब्रॉन्ज मेडल जीत के आई थी, वो मेरा अब तक का सबसे मेमोरेबल मोमेंट है। लेकिन स्विट्जरलैंड में जब इन्होंने गोल्ड जीता, वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती, इससे पहले बहुत सारे मेडल से जीत चुकी थी, लेकिन स्विट्जरलैंड में जब इन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती 2019 में, अगस्त 2019 में, ये सेलिब्रिटी हो गई। उसके बाद तो फिर पूरी दुनिया जो है इनकी कायल हो गई, क्योंकि Switzerland B W F para badminton world championship ये बैडमिंटन का one of the biggest tournament है, उसमें से ये चैंपियनशिप एक है। जब ये शुरू में जीत के आई तब इतना ज्यादा इनको आ, हम देखते हैं कि लैमलाइट नहीं मिल रही थी, लेकिन फिर सोशल मीडिया ने इनको स्टार बनाया और उसके बाद जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उन्होंने भी कवर करना शुरू किया। और अब तो manasi joshi एक इंस्पिरेशन है। अभी पैरा ओलंपिक्स होने वाले हैं टोक्यो में, सारी आंखें अब वही हैं। She will make India proud once again. Bharat की शान है, भारत की बेटी है। वो गाना नहीं है जीती रहो जीतती रहो मेरी भारत की बेटी, बिल्कुल सही है। लेकिन सबसे बड़ी बात है ये उन हजारों लाखों लोगों के लिए इंस्पिरेशन है जिनको ये लगता है कि मेरी जिंदगी खत्म। ये बोलती हैं कि सरकार को और ज्यादा संवेदनशील होना पड़ेगा। भारत ने डिसेबिलिटी के लिए बहुत ज्यादा काम किया, लेकिन अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है। ये कहती हैं कि जितने भी डिसेबल्ड हैं उनका सबसे पहले तो टैक्स माफ कर दिया जाए। भारत में ढाई करोड़ से ज्यादा डिसेबल्ड है, उनका टैक्स माफ कर दे। और लोगों का भी जो एटीट्यूड है उसको भी बदलना जरूरी है।
तो दोस्तों ये लेक्चर था, बहुत ही शानदार स्टोरी थी, इसलिए मुझे लगा मैं कवर करूं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.